सुप्रभात बच्चों, यह हमारी हिंदी की क्लास है और आज हम एक नया व्यंजन सीखेंगे जिसका नाम है ज। इससे पहले हमने सीखा था न और ल, ठीक है? आज हम सीखेंगे ज बनाना, ज से क्या क्या होता है और ज कैसे बनता है। बच्चों, आज मैं आपको एक कहानी सुनाने जा रही हूँ जिसमें ज से शुरू होने वाली वस्तुएँ हैं, ठीक है? एक बार एक लड़की थी जिसका नाम था जानवी। ज जानवी। जानवी ने अपने माता पिता से बोला कि मुझे सर्कस देखने जाना है। तो उसके माता पिता ने बोला, ठीक है, हम सर्कस देखने चलते हैं। तो जानवी खुशी खुशी तैयार होने जाने लगी। उसने जामुनी कलर का फ्रॉक पहना, जामुनी मतलब पर्पल, ज जामुनी, और उसने ज जैकेट पहनी और ज जुराब पहनी, क्योंकि वो ज जाड़े का मौसम था। और फिर वो सर्कस देखने गए। सर्कस में उन्होंने क्या देखा? सर्कस में देखा कि एक जादूगर, ज जादूगर जादू दिखा रहा था, ज जादू दिखा रहा था। और दूसरी तरफ उसने देखा कि वहां एक जोकर था, ज जोकर था। जोकर क्या कर रहा था? जोकर के हाथ में ज जग था। वैसे तो जग में हम ज जल रखते हैं, लेकिन जोकर ने उसमें क्या रखा हुआ था? जोकर ने बच्चों को हंसाने के लिए उसमें ज जलेबी रखी हुई थी और वो झटपट झटपट ज जग से जलेबियां निकाल रहा था। ज जलेबी, जलेबियां देखकर जोकर के मुंह में पानी आया और उसने अपनी ज जीभ निकाली। और जोकर ने ज जूते पहने हुए थे, हंसाने वाले जूते। जानवी को सर्कस देख के बड़ा मजा आया और उसने तालियां बजाई। आपको भी मजा आया कहानी सुन के? ठीक है, अब हम ज से शुरू होने वाले शब्द पढ़ लेते हैं, ठीक है? ज से जग होता है, ज जग। ज से जीभ होती है, टंग, ज जीभ, टंग। ज से जलेबी होती है, मीठी मीठी जलेबियां। ज से जहाज होता है, शिप। कहाँ चलता है जहाज? पानी में, समुद्र में चलता है।
ज से जादू होता है, मैजिक। ज से जोकर होता है, जोकर बच्चों को खेल दिखाता है और उन्हें हंसाता है। ज से जाल होता है, ज से जल, वाटर। बच्चों, हमें स्वस्थ रहने के लिए बहुत सारा पानी पीना चाहिए, ठीक है? और हमें पानी वेस्ट नहीं करना चाहिए। जैसे जेब होती है, पापा की जेब में क्या होते हैं? पैसे। ज जूते होते हैं, ज जूता। जैसे जंगल होता है, फॉरेस्ट। जंगल का राजा कौन होता है? शेर। ज जामुन, रसीली रसीली मीठी मीठी जामुन। ठीक है बच्चों, अब हम ज कैसे बनता है बनाना सीख लेते हैं, ठीक है? ज बनाने के लिए सबसे पहले हम एक सीधी रेखा खींचते हैं। पहले सीधी रेखा, फिर सोई रेखा, फिर आधा गोला। ये बन गया हमारा ज। एक बार और सीख लेते हैं। पहले सीधी रेखा, फिर सोई रेखा, फिर आधा गोला। ये बन गया हमारा ज। आइए बच्चों, अब हम किताब में सीख लेते हैं कि ज कैसे बनता है। पहले सीधी रेखा, फिर सोई रेखा, फिर आधा गोला। धीरे धीरे हमें बनाना है, हमें जल्दी में नहीं करना है, ठीक है? पहले सीधी रेखा, फिर सोई रेखा, फिर आधा गोला। ज, सीधी रेखा, सोई रेखा, आधा गोला। सीधी रेखा, सोई रेखा, आधा गोला। यहाँ पे आप खुद बनाएँगे। अभी तक तो आपने डॉट्स पे लाइन चलाई थी, ठीक है? और अब आप खुद बनाएँगे। सीधी रेखा, सोई रेखा और आधा गोला। ये बन गया हमारा ज। सीधी रेखा, सोई रेखा और आधा गोला, यह बन गया हमारा ज। अब हम ये एक्टिविटी कर लेते हैं। चित्र पहचानो, शब्द बोलो और ज लिखो। यह क्या है बच्चों? यह है जग। जग किससे शुरू होता है? ज से। तो हम यहाँ लिखेंगे ज, ज, ज। ये क्या है बच्चों? यह है ज जामुन, ठीक है? जामुन किससे शुरू होता है? कौन से व्यंजन से शुरू होता है? ज से, ठीक है? यह क्या है? जलेबी, ज जलेबी।
और ये क्या है? ज, जहाज़। ठीक है? अब हम दूसरी एक्टिविटी कर लेते हैं। चित्र पहचानो, शब्द बोलो और ज से शुरू होने वाले चित्रों पर गोला लगाओ। ये क्या है बच्चों? बंदर। क्या ये ज से शुरू हो रहा है? नहीं ना। ये क्या है? जीभ। ये कौन से व्यंजन से शुरू हो रहा है? ज ज, जीभ। तो हम इस पे हम गोला लगा लेते हैं। और ये क्या है? यह है जंगल। जंगल किससे शुरू होता है? व्यंजन ज से। तो इस पे हम गोला लगा लेते हैं। ठीक है बच्चों, अब हम यह कार्य अपनी कॉपी में करेंगे। ठीक है, सबसे पहले हम क्या करेंगे? हम दिनांक डालेंगे, डेट डालेंगे, उसके बाद हम हेडिंग डालेंगे व्यंजन ज। ठीक है, फिर हम ज बनाएँगे यहाँ पर और नीचे हम अभ्यास करेंगे ज लिखने का और उसकी फोटो खींच के आप अपनी मैम को शेयर करेंगे। ठीक है बच्चों, बाय बाय।